GS zone के इस Current Affairs कार्यक्रम में आप सभी का पुनः स्वागत है। आइए आज पुनः एक नए एपिसोड की शुरुआत करते हैं। इस एपिसोड की तैयारी आपकी मुख्य रूप से आगामी परीक्षाएं जो BPSC, CDPO और एसआई की होने वाली हैं उन्हें ध्यान में रखकर की गई है। तो आइए आज के इस एपिसोड के पहले प्रश्न पर नज़र डालते हैं। आज का पहला प्रश्न है, Time person of the year 2021 Elon Musk किस स्पेस कंपनी के सीईओ हैं? Time person of the year 2021 Elon Musk is the CEO of which space company? आपके ऑप्शंस हैं, ए में मून एक्सप्रेस, ऑप्शन बी है ब्लू ओरिजिन, ऑप्शन सी है स्पेस एक्स और ऑप्शन डी है वर्जिन गैलेक्टिक। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा स्पेस एक्स। स्पेस एक्स के सीईओ हैं एलन मस्क। यहाँ आपको यह बताना चाहेंगे कि आपकी स्क्रीन पर जो भी ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं ये सभी अमेरिका की प्राइवेट स्पेस एजेंसियां हैं और ये सभी आपकी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो इन सभी का, सभी के सीईओ अथवा जो इसके ऑनर हैं, मालिक हैं, इनका नाम आपके लिए जानना आवश्यक है। तो सबसे पहले मून एक्सप्रेस के मालिक हैं अमेरिका के प्रसिद्ध उद्योगपति नवीन जैन, जबकि ब्लू ओरिजिन इसके सीईओ एवं इसके जो मालिक हैं उनका नाम है जेफ बेजोस, आप परिचित होंगे नाम से। और स्पेस एक्स, जैसा कि इस प्रश्न का उत्तर है एलन मस्क, स्पेस एक्स के सीईओ और मालिक हैं एलन मस्क, जो एक ऑटोमोबाइल कंपनी टेस्ला के भी सीईओ हैं। और ऑप्शन डी वर्जिन गैलेक्टिक, इसके जो मालिक हैं उनका नाम है रिचर्ड ब्रांसन। आज के एपिसोड का दूसरा प्रश्न है, मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता 2021 का आयोजन कहाँ किया गया था? Where was the Miss Universe pageant 2021 held? आपके ऑप्शंस हैं, ए में संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन बी है इजराइल, ऑप्शन सी न्यूजीलैंड, जबकि ऑप्शन डी है दक्षिण अफ्रीका। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा इजराइल। यह प्रतियोगिता जो 2021 में आयोजित हुई है, इस प्रतियोगिता का जो स्थल रहा वह है पोर्ट ऑफ इलियट, जो इजराइल का एक स्थल है, इजराइल का एक शहर है। यहीं पर इस बार 2021 की मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। और आपको बता दें कि मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता की शुरुआत उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुई थी और इस प्रतियोगिता के इतिहास में यह तीसरा मौका है जब किसी भारतीय ने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता है। इससे पहले उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन, दो, दो हज़ार ईस्वी में लारा दत्ता और ये इस तीसरे मौके पर हरनाज संधू ने विश्व स्तरीय इस प्रतियोगिता में मिस यूनिवर्स का खिताब अपने नाम किया है और भारत का नाम गौरवान्वित किया है।
आज के एपिसोड का तीसरा प्रश्न है, वर्ष 2021 के लिए संतावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले दामोदर मौजो किस भाषा के साहित्यकार हैं? Damodar Mauzo who received the 57th Jnanpith award for the year 2021 is a literature of which language? आपके ऑप्शंस हैं ए में असमीज, बी में कोंकणी, सी में ओडिया और डी में डोगरी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा कोंकणी। जैसा कि आप जानते हैं, इस वर्ष 2021 में छप्पनवें और संतावनवें दोनों ज्ञानपीठ पुरस्कारों की एक साथ घोषणा की गई। घोषित पुरस्कारों के तहत असमीज भाषा के साहित्यकार नीलमणि को छप्पनवां एवं दामोदर मौजो जो कोंकणी भाषा के साहित्यकार हैं उन्हें संतावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये दोनों प्रश्न आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, छप्पनवें ज्ञानपीठ एवं ज्ञानपीठ पुरस्कार एवं संतावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार दोनों आपको अपने ध्यान में रखने हैं, क्योंकि आने वाली परीक्षाओं में ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। आज के एपिसोड का चौथा प्रश्न है, फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? Who has become the new president of FICCI? आपके ऑप्शंस हैं ए में उदय शंकर, बी में संजीव मेहता, सी में हर्षवर्धन नेवतिया और ऑप्शन डी है शोभना सहोता। तो जैसा कि आप जानते होंगे कि फिक्की एक व्यापारिक जगत की संस्था है भारत की, जो भारत के पूरे व्यापार जगत पर नियंत्रण रखती है और इसके अध्यक्ष के रूप में किसी बहुत बड़े उद्योगपति का चुनाव किया जाता है। तो इस बार जो फिक्की के नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है संजीव मेहता। यहाँ आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिक्की का जो फुल फॉर्म होता है वह है Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, जबकि हिंदी में इसे भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ के नाम से जानते हैं। इस संस्था की स्थापना 1927 में हुई थी। तो यह प्रश्न भी आपके लिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये हैं संजीव मेहता, प्रेसिडेंट ऑफ फिक्की। आप चित्र में इन्हें देख सकते हैं। आज का पांचवा प्रश्न है, फॉर्च्यून इंडिया की 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कौन शीर्ष पर हैं? Who has topped the Fortune India 50 most powerful women list? आपके ऑप्शंस हैं ए में प्रियंका चोपड़ा, ऑप्शन बी है नीता अंबानी, ऑप्शन सी है निर्मला सीतारमन और ऑप्शन डी है गीता गोपीनाथ। यहाँ आपको बता दें कि फॉर्च्यून इंडिया प्रत्येक वर्ष 50 सबसे शक्तिशाली भारतीय महिलाओं की एक सूची जारी करती है। तो इस वर्ष अर्थात 2021 ईस्वी में जो फॉर्च्यून इंडिया के द्वारा सूची जारी की गई है उसमें जो 50 महिलाओं की सूची है उसमें शीर्ष पर हैं भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन।
आज के इस एपिसोड के छठे प्रश्न पर नजर डालते हैं। आज का छठा प्रश्न है, जर्मनी के नए चांसलर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new chancellor of Germany? आपके ऑप्शंस हैं ए में इमैनुएल मैक्रो, ऑप्शन बी है हेलमुट कॉल, ऑप्शन सी है ओलाफ ओलाफ सोल्ज और ऑप्शन डी है एंजेलो डेविस। जैसा कि आप जानते होंगे कि इससे पूर्व एंजेला मॉर्केल काफ़ी लंबे समय तक जर्मनी की चांसलर रही हैं और विश्व की राजनीति में उनका अच्छा खासा दबदबा रहा है, परंतु पिछले दिनों वो सेवानिवृत्त हुई और उनके जगह पर जो जर्मनी के नए चांसलर बने हैं वो हैं ओलाफ सोल्ज। ये भी आपकी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि जर्मनी के चांसलर का पद विश्व इतिहास विश्व की राजनीति में एक काफ़ी महत्वपूर्ण पद है। तो ओलाफ सोल्ज जर्मनी के नए चांसलर चुने गए हैं। आज के एपिसोड का सातवां प्रश्न है, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने अपनी मातृभाषा के अतिरिक्त बच्चों में अन्य भाषाई कौशल विकसित करने हेतु किस नए ऐप को लॉन्च किया है? Which app has been launched by the Union Education Ministry to develop the linguistic skill other than mother tongue? आपके ऑप्शंस हैं भाषा संगम, ऑप्शन बी है भाषा विस्तार, ऑप्शन सी भाषा समझ और ऑप्शन डी है भाषा मिलन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए भाषा संगम। अर्थात भाषा संगम ऐप के माध्यम से केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने बच्चों में अपने मातृभाषा के अतिरिक्त अन्य भाषाओं का कौशल विकसित करने के लिए इस नए ऐप का शुरुआत किया है। तो भाषा संगम ऐप के माध्यम से बच्चे अपने मातृभाषा के अतिरिक्त अन्य दूसरे भाषाओं में भी वो उनकी पकड़ बन सकेगी और उनकी समझ उनमें विकसित हो सकेगी। आज के एपिसोड का आठवां प्रश्न है, हाल में किस देश ने भारत के धार्मिक संगठन तबलीगी जमात पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? Which country has announced a ban on Indian religious organisation Tablighi Jamaat recently? आपके ऑप्शंस हैं ए में संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन बी है संयुक्त अरब अमीरात, ऑप्शन सी बांग्लादेश और ऑप्शन डी फ्रांस। तो जैसा कि आपको पता होगा कि तबलीगी जमात एक इस्लामिक धार्मिक संगठन है और नाम से ही जैसा कि स्पष्ट है कि तबलीगी का अर्थ होता है प्रचारक और जमात का अर्थ आप जानते होंगे समूह से लगाया जाता है। तो तबलीगी जमात का अर्थ ये हुआ कि एक यह एक इस्लाम धर्म का प्रचार करने वाली ऐसी संस्था है जो इस्लाम से संबंधित पद्धतियों और उनके धार्मिक तौर तरीकों, वेशभूषा इत्यादि के बारे में जो लोगों को जानकारी देती है और इस्लाम धर्म के प्रचार में विश्वास रखती है और यह सुन्नी मुसलमानों का एक संगठन है। आप पिछले दिनों कोरोना की जो पहली लहर चली थी उस समय आपको याद होगा कि तबलीगी जमात काफ़ी चर्चा में आया था और अपने तौर तरीकों के कारण यह काफ़ी उस समय चर्चित रहा था। तो पिछले दिनों संयुक्त अरब अमीरात जो स्वयं एक सुन्नी मुसलमानों का देश है, उसने तबलीगी जमात जो सुन्नी धर्म विचारधारा का ही प्रचार करती है उस पर यह कहते हुए प्रतिबंध लगा दिया है कि यह आतंकवाद का एक प्रवेश द्वार है। तो यह प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है।
कि तबलीगी जमात पर हाल के दिनों में किस इस्लामिक कंट्री ने प्रतिबंध लगा दिया। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ संयुक्त अरब अमीरात। आज के एपिसोड का नौवां प्रश्न है, जी ट्वेंटी देशों का अगला शिखर सम्मेलन 2022 में कहां आयोजित होगा? Where will the next summit of the G twenty countries be held in 2022? आपके ऑप्शंस हैं ए में ब्राजील, बी में इंडोनेशिया, सी में भारत और डी में इटली। सबसे पहले हमें जी ट्वेंटी के बारे में जानना होगा कि ये जी ट्वेंटी क्या है। तो आप जान लें कि जी ट्वेंटी विश्व की 20 सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाले देशों का एक समूह है, जिसमें औद्योगिक और विकासशील दोनों प्रकार के देश शामिल हैं और सकल विश्व उत्पाद अर्थात जी डब्ल्यू पी का लगभग 90% हिस्सेदारी जी ट्वेंटी देशों के पास है। इतना ही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का लगभग 75 से 80% एवं वैश्विक आबादी लगभग दो तिहाई जी ट्वेंटी देशों के पास है और पूरे वैश्विक ग्लोब का लगभग आधी हिस्सेदारी जी ट्वेंटी देशों की है। इस प्रकार से जी ट्वेंटी आपके लिए महत्वपूर्ण है। जी ट्वेंटी से संबंधित जो यह प्रश्न है कि जी ट्वेंटी देशों का अगला शिखर सम्मेलन 2022 में कहाँ आयोजित होगा, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा इंडोनेशिया। आज के एपिसोड का दसवां प्रश्न है, किस देश ने विश्व की पहली पेपरलेस सरकार होने की घोषणा की है? Which country has announced to be the world's first paperless government? आपके ऑप्शंस हैं ए में संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन बी है चीन, ऑप्शन सी ऑस्ट्रेलिया, जबकि ऑप्शन डी है संयुक्त राज्य अमेरिका। तो जैसा कि आप अवगत होंगे कि आजकल पूरे विश्व में पेपरलेस अर्थात डिजिटलाइजेशन का दौर चल रहा है और भारत भी इसमें काफ़ी आगे है। भारत में भी पेपरलेस वर्क को प्राथमिकता दी जा रही है, परंतु विश्व के सबसे पहले पेपरलेस देश होने का दावा किया है संयुक्त अरब अमीरात ने। आज के एपिसोड का ग्यारहवां प्रश्न है, हाल के दिनों में प्रकाशित पुस्तकों एवं उनके लेखकों का कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? Which pair of the following books and their authors published in the recent past in is not correctly matched? आपके ऑप्शंस हैं ए में getting India back on track Ratan Tata, option B है moving on moving forward Venkaiah Naidu, option C है the third pillar Raghuram Rajan और ऑप्शन डी है the paradoxical prime minister Anupam Kher. ये सभी पुस्तकें आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा the paradoxical prime minister Anupam Kher. यह बुक, यह पुस्तक और उसके जो लेखक हैं, यह जोड़ा सही नहीं है। अर्थात ऊपर के तीनों जो ऑप्शंस हैं, इन तीनों ऑप्शंस के जो पुस्तक और उसके जो लेखक हैं उसका जोड़ा सही है।
ऑप्शन डी में जो the paradoxical prime minister book दी गई है, इसके सही जो ऑथर हैं, लेखक हैं, उनका नाम है शशि थरूर, जो कांग्रेस के एक नेता भी हैं, सांसद भी हैं। आज के एपिसोड का बारहवां प्रश्न है, किस देश ने बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 के राजनयिक बहिष्कार की घोषणा की है? Which country has announced diplomatic boycott of Beijing winter Olympic Games 2022? आपके ऑप्शंस हैं ए में रूस, बी में सऊदी अरब, सी में जापान और डी में संयुक्त राज्य अमेरिका। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा संयुक्त राज्य अमेरिका। आमतौर पर राजनयिक बहिष्कार का अर्थ यह होता है कि जब कोई देश किसी दूसरे देश में आधिकारिक तौर पर कोई राजनयिक बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सभाओं या प्रमुख शिखर सम्मेलनों या कोई खेल आयोजनों में भाग, उसके खिलाड़ी तो भाग लेते हैं परंतु कोई राजनयिक भाग नहीं लेता है। शीतकालीन ओलंपिक खेलों के राजनयिक बहिष्कार का अर्थ यह हुआ कि बीजिंग में शीतकालीन ओलंपिक खेल जो आयोजित हो रहे हैं अगले वर्ष, उसमें अमेरिका का कोई भी अधिकारी भाग नहीं लेगा। हालांकि अमेरिका ने यह घोषणा नहीं की है कि उसके खिलाड़ी भी इस प्रतियोगिता में भाग नहीं लेंगे। तो इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि अमेरिका के खिलाड़ी इस प्रतियोगिता में भाग, भाग अवश्य लेंगे और इससे कोई खेल पर कोई खास असर नहीं होगा, परंतु दोनों देश के जो राजनीतिक संबंध है वह जरूर प्रभावित होंगे इस राजनयिक बहिष्कार से। और यहाँ आपको यह भी जान लेना है कि अमेरिका के साथ साथ अमेरिका के जो भी समर्थक देश हैं, Britain, New Zealand, Canada, France, Germany, इन देशों ने भी बीजिंग ओलंपिक के बहिष्कार की बात की है। आज के एपिसोड का तेरहवां प्रश्न है, भारत में 2021 में गूगल पर सबसे अधिक खोजा जाने वाला व्यक्ति कौन है? Who is the most searched person on Google in India 2021? आपके ऑप्शंस हैं आर्यन खान, ऑप्शन बी में है सोनू सूद, ऑप्शन सी है विराट कोहली और ऑप्शन डी है नीरज चोपड़ा। तो जैसा कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, ये सभी नाम पिछले वर्ष काफ़ी चर्चित रहे हैं। आर्यन खान भी आपको याद होगा कि ड्रग्स मामले में ये काफ़ी इनका नाम चर्चा में रहा था, जबकि सोनू सूद कोरोना काल में अपने द्वारा किए गए कार्यों के लिए काफ़ी चर्चित रहे हैं। विराट कोहली तो क्रिकेट कप्तान हैं और ये भी काफ़ी चर्चित रहने वाले व्यक्ति हैं, परंतु 2021 में जो गूगल पर सबसे अधिक खोजा जाने वाला नाम है भारत में, वह नाम है नीरज चोपड़ा। जैसा कि आप जानते ही होंगे कि पिछले वर्ष जो ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ उसमें नीरज चोपड़ा ने जैवलिन थ्रो अर्थात भाला फेंक प्रतियोगिता में भारत को एकमात्र स्वर्ण पदक दिलाने में सफलता हासिल की थी और ये रातों रात भारत के आइकॉन बन गए थे और स्टार खिलाड़ी के रूप में इनकी पहचान अब हो रही है। तो इस प्रकार से गूगल पर सबसे अधिक सर्च किए जाने वाले व्यक्ति हैं 2021 में नीरज चोपड़ा।
आज के एपिसोड का चौदहवां प्रश्न है, डेविस कप टेनिस टूर्नामेंट 2021 का खिताब किस देश ने जीता है? Which country has won the Davis Cup tennis tournament 2021? Options हैं ए में रूस, ऑप्शन बी है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी जापान और ऑप्शन डी है स्विट्जरलैंड। यहाँ आपको बता दें कि डेविस कप टूर्नामेंट टेनिस का एकमात्र ऐसा टूर्नामेंट है जो देश के स्तर पर खेला जाता है। इसके अतिरिक्त टेनिस के जितने भी टूर्नामेंट है वो व्यक्तिगत स्तर पर खेले जाते हैं और उसमें खिलाड़ियों का नाम होता है, जबकि डेविस कप का विजेता कोई देश होता है, न कि कोई खिलाड़ी। तो इस बार 2021 में मैड्रिड में जो फाइनल मैच खेला गया था उसमें रूस ने क्रोएशिया को हराकर डेविस कप का फाइनल जीत लिया। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा रूस। ये आज के इस एपिसोड के अंतिम प्रश्न पर नजर डालते हैं। प्रश्न है, निम्न में से किस गेंदबाज के नाम टेस्ट क्रिकेट में एक पारी के सभी 10 विकेट लेने का कीर्तिमान नहीं है? Which of the following bowler does not have the record of taking all 10 wickets in an inning of test cricket? आपके ऑप्शंस हैं, ए में जिम लेकर, ऑप्शन बी है अनिल कुंबले, ऑप्शन सी एजाज खान और ऑप्शन डी है शेन वार्न। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा शेन वार्न। जैसा कि आप जानते हैं, पिछले दिनों भारत और न्यूजीलैंड के बीच जो क्रिकेट श्रृंखला संपन्न हुई उसमें न्यूजीलैंड के स्पिन गेंदबाज एजाज खान ने एक पारी के सभी 10 विकेट लेने का कीर्तिमान स्थापित किया था, जो टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में तीसरा मौका था जब किसी गेंदबाज ने परफेक्ट टेन अर्थात एक पारी में सभी 10 विकेट लेने का कीर्तिमान बनाया था। इससे पहले इंग्लैंड के गेंदबाज जिम लेकर और भारत के गेंदबाज अनिल कुंबले ने भी इस कारनामा को अंजाम दिया था। यहाँ पर यह एक काफ़ी दिलचस्प बात है कि जो भी तीन खिलाड़ियों ने आज तक तीन गेंदबाजों ने एक पारी के सभी 10 विकेट लेने का कीर्तिमान स्थापित किया, वो सभी स्पिन गेंदबाज थे। तो इस प्रकार से आज का ये एपिसोड समाप्त हुआ। एपिसोड के अंत में एक प्रश्न जो खेल से संबंधित है आपके लिए मैं छोड़ देता हूं। इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, आपके उत्तर का इंतजार रहेगा। चेकमेट शब्द का संबंध किस खेल से है? Checkmate word is related to which game? धन्यवाद।